नमस्कार दोस्तों, मैं आप सभी का चिरपरिचित दोस्त उपस्थित हूं आप सभी की सेवा में एक बेहद ही महत्वपूर्ण जानकारी को लेकर के। जी हां, आइए आज हम सभी जानते हैं पीलिया रोग को दूर करने के कुछ होममेड रेमेडीज़ के बारे में। जी हाँ, वो gharelu nuskhe जो पीलिया रोग को जड़ से ख़त्म कर देते हैं। हम आपको अलग-अलग नुस्खे बता रहे हैं, इनमें से जो आपको इजीली मिल जाए इसका प्रयोग कर सकते हैं आप। सबसे पहला प्रयोग है पीपल के वृक्ष के तीन से चार नए पत्ते यानी कि कपोलें पानी से साफ करके मिश्री अथवा चीनी के साथ खरल में खूब घोटें अथवा सील पर बारीक पीस लें। एक गिलास 250 ग्राम पानी में घोलकर किसी स्वच्छ कपड़े से छान लें। यह पीपल के पत्तों का शरबत पीलिया के रोगी को दिन में दो बार आवश्यकता के अनुसार तीन से सात दिन तक देने से लाभ हो जाता है। जी हाँ दोस्तों, पीलिया सबसे पहले तो होता क्या है, जब भी आप बहुत ज़्यादा तैलीय चीज़ें खाते हैं तो आपको पीलिया हो जाता है। जी हाँ, इसके सामान्य लक्षण हैं, आपके आँखें पीली हो जाएंगी, शरीर पीला सा हो जाएगा, आपके पेशाब में पीलापन हो जाएगा। जी हाँ, ये इसकी पहचान है। प्रतिदिन आँखों में दो से तीन बूंद नींबू का रस डालने से कामला रोग दूर हो जाता है। इसके अलावा गुलाबी अथवा बढ़िया सफ़ेद फिटकरी आग पर फुलाकर एवं पीसकर एक बटा आठ ग्राम से आधा ग्राम दो से चार रत्ती की मात्रा में गाय के दूध की छाछ या दही के साथ दिन में तीन बार आवश्यकता के अनुसार तीन से सात दिन तक सेवन करने से पीलिया रोग नष्ट हो जाता है। गन्ने का रस एक गिलास हर रोज़ दो बार दें अथवा इसके अभाव में कागजी नींबू का रस और चीनी का शरबत एक एक गिलास दो बार में दें, आपको लाभ नज़र आने लगेगा। मूली के पत्तों और टहनियों का रस 50 ग्राम में 10 ग्राम मिश्री मिला करके सुबह निहार यानी कि खाली पेट सेवन करने से समस्त प्रकार के पीलिया रोगों में मात्र एक सप्ताह के भीतर लाभ हो जाता है। सवेरे निहार मुँह यानी कि खाली पेट दो संतरे प्रतिदिन खाने अथवा संतरे का रस पीने से पाँच से सात दिन में पीलिया रोग दूर हो जाता है। एक गिलास छाछ में एक चुटकी काली मिर्च मिलाकर एक सप्ताह तक सेवन करना भी पीलिया रोग नाशक उत्तम प्रयोग होता है। एक कप पानी में एक चम्मच ग्लूकोज यानी कि पेटेंट नामक ग्लूकॉन डी निर्माता ग्लैक्सोलेबो डाल करके दिन में तीन बार सुबह, दोपहर और रात को पीना भी लाभदायक होता है। पुदीने का रस निकालकर सुबह के समय चीनी मिलाकर के पीना पीलिया रोग में लाभप्रद होता है। प्रयोग दस दिन तक आपको करना होता है यह।
मेहंदी के 10 ग्राम पत्तों को 200 ग्राम पानी में रात के समय भिगो दें। सुबह छान कर रोगी को पिलाएं। कुछ ही दिनों में पीलिया रोग जड़ से नष्ट हो जाता है। गिलोय की लता गले में लपेटने से कामला रोग में लाभ होता है। कलौंजी के दानों की स्त्री के दूध में पीस करके नाक में टपकाने से कामला यानी कि पीलिया रोग में लाभ होता है। बबूल के फूलों के चूर्ण में सम मात्रा में मिश्री मिला करके 10 ग्राम की मात्रा में प्रतिदिन सेवन करने से पीलिया रोग मिट जाता है। बस ध्यान रखें कि बबूल के फूल के चूर्ण जो है मिश्री दोनों बराबर मात्रा में हो। पीलिया होते ही कम से कम 8 से 10 दिन तक खटाई, तेल, लाल मिर्च, मसाले वाले पदार्थ और चिकनाई युक्त आहार त्याग करने से जल्दी लाभ होता है। यानी कि गरिष्ठ भोजन, तैलीय भोजन का प्रयोग बिल्कुल ना करें जब आपको पीलिया हो जाए तो। बेल के पत्तों के रस में काली मिर्च का चूर्ण डाल करके पीने से पीलिया रोग शांत हो जाता है। इसके अलावा पथ्यापथ्य अब जान लीजिए। चावल, रोटी, मसूर की दाल, मट्ठा, पालक, नेनुआ, बथुए का साग, लौकी, परवल, केला इत्यादि हरी तरकारी, जीरा, मेथी का छोंक दिया हुआ, करेला, सौंफ, धनिया, हल्दी, दारू हल्दी, हर्रे, गाजर, मूली, केला, संतरा, अनार, सेब, खजूर, छुहारा, मिश्री इत्यादि पथ्य हैं। पीलिया रोग में साफ सुथरे गन्ने का स्वच्छता से बनाया गया गन्ने का रस सर्वोत्तम होता है। संतरे का रस, कच्चे नारियल या डाभ का पानी, जौ का पानी, बेदाना यानी कि मीठा अनार का रस, मूली के पत्तों का रस, फटे दूध का पानी, दही का तोड़, काली मिर्च एवं जीरा, नमक मिलाकर के पतली छाछ पीना हितकारी होता है। दूध यदि लेना चाहें तो दूध में बराबर मात्रा में जल मिलाकर और कुछ दाने सौंफ के डालकर या 1 से 2 दाने छोटी पीपर अथवा 1 ग्राम सौंठ का चूर्ण मिलाकर के लोहे की कड़ाही में गर्म किया हुआ लें। खाने में पुराने गेहूं की रोटी और जौ की रोटी, बिना घी चुपड़ी दलिया, मूंगी की दाल का पानी अथवा बिना मसाले की मूंग की दाल में काली मिर्च और काला नमक मिला करके लें। मूंग, मसूर, अरहर का यश भी पथ्य होता है, यानी कि लाभकारी होता है। अब अपथ्य जान लेते हैं, यानी कि क्या नहीं प्रयोग करना चाहिए पीलिया में। घी, तेल, हल्दी, लाल मिर्च, गरम मसालों से बने खाद्य पदार्थ, अचार एवं खट्टे पदार्थ नहीं लेना होता है। राई, हींग, तिल, गुड़, बेसन, कचालू, अरबी, चने और उड़द की दाल, उड़द और मैदे के भोज्य पदार्थ, केक, तले भुने खाद्य पदार्थ, पित्तकारक एवं दाहकारक चीज़ों का सेवन हानिकारक होता है। थोड़ी मात्रा में गाय के दूध से बना मक्खन लिया जा सकता है। धूप में घूमना फिरना, आग के पास बैठना, परिश्रम के कार्य करना, अधिक पैदल चलना, क्रोध, तनाव, संभोग, धूम्रपान, शराब, मांस, मछली, चाय, मादक पदार्थों का सेवन, अशुद्ध पानी और अशुद्ध एवं बासी खाद्य पदार्थों का उपयोग बिल्कुल भी नहीं करना चाहिए पीलिया रोग में। जी हाँ दोस्तों, आप सभी जानते हैं कि पीलिया रोग जितना इजी दिखता है उसके साथ साथ उतना ही डिफ़िकल्ट भी है, क्योंकि ये जानलेवा साबित हो सकता है और कई बार हो जाता है अगर आप सही से केयर नहीं करते हैं अपनी। तो पर्याप्त मात्रा में पानी पिएं, गन्ने का जूस पिएं, इस टाइम पर ध्यान रखें, संतरे का जूस पिएं, आपके लिए लाभकारी होता है। ये थी आज की जानकारी आप सभी के लिए। अगले एपिसोड में आप सभी के साथ जुड़ते हैं एक और बेहद ही महत्वपूर्ण जानकारी को लेकर के। तब तक के लिए धन्यवाद, नमस्कार।